हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो आज हम करने वाले हैं class tenth I T four zero two, book का नाम है Employability Skills और हम करने वाले हैं इसका यूनिट वन जिसका नाम है जी Communication Skills। ठीक है जी, मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के अंदर हम Communication Skills के जितने भी Session है ना, सारे के सारे Session कंप्लीट करने वाले हैं और वो भी विद notes. और ये notes ए वन है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। और मैं इनको ए वन notes क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये notes है ना मैंने एन सी ई आर टी से बनाए हैं। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो आपको एन सी ई आर टी दिख रही होगी, चीज़ें मार्क करी हुई दिख रही होगी, और यही मार्क करी हुई जो चीज़ें हैं ना वही मैंने notes के अंदर लिखी है। ठीक है, और ये notes को मैं ए वन इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपको पता है यार एन सी ई आर टी का कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। कोई बंदा आपके आधे मार्क्स नहीं काट सकता अगर आपने एन सी ई आर टी वाला आंसर लिखा हो, आधा मार्क्स नहीं काट सकता। ठीक है, तो एकदम परफेक्ट notes हैं, इससे बढ़िया कोई notes नहीं होंगे। और ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको, अ, इस वीडियो के बाद कोई दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े। ठीक है जी, बहुत सारे बच्चे डर जाते हैं अलग-अलग वीडियो देखेंगे। देखो सिंपल बताता हूँ आपको, इस वीडियो के बाद कोई भी दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं है, इवन क्वेश्चन आंसर की भी देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में हम क्वेश्चन आंसर भी कवर करने वाले हैं, इसलिए मैंने एन सी ई आर टी की बुक साथ में खोल रखी है। ठीक है, चलो जी अब शुरू कर देते हैं। अच्छा, एक छोटी सी चीज़ और बता देता हूँ कि जो ये वाली जो यूनिट है, या हमारी पहली यूनिट जो Communication स्किल है, इसके अलावा भी बाकी यूनिट भी मैं अपलोड करूँगा, और अगर कर दी होगी तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको आप देख लेना। और आईटी के अलावा मैं सोशल वगैरह भी पढ़ाता हूँ, तो अगर आपकी एसएसटी हिंदी या इंग्लिश दोनों में मैंने हर एक चैप्टर अपलोड कर रखा है, उसके notes अपलोड कर रखे हैं, उनके एमसीक्यू मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो वो भी आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो, आपको मिल जाएंगे। ठीक है, और बाकी notes वगैरह भी आपको हमारी website पे मिल जाएंगे, जिसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। ठीक है, चलो <clears throat> अब आ जाते हैं हमारे टॉपिक पे। हमारा पहला Session है जिसका नाम है जी Methods of Communication. तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि Communication का मतलब क्या होता है। ठीक है, सिंपल है यार, Communication का मत-, Communication जो है ना वो एक लैटिन वर्ड कम्युनिकेयर से निकला है, जिसका मतलब होता है टू शेयर। ठीक है, तो मतलब Communication का मतलब हुआ sharing of information between two और मोर इंडिविजुअल और विद इन द ग्रुप। जब आप कोई इन्फॉर्मेशन दो बंदों या दो से ज़्यादा बंदे या ग्रुप में बताते हो तो that is Communication. Yes और नो? जब आप शेयर करते हो इन्फॉर्मेशन दो बंदों के बीच में, इंडिविजुअल के बीच में, या दो से ज़्यादा इंडिविजुअल या ग्रुप के बीच में, तो उसको आप Communication कहते हो। यस और नो? क्लियर है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। अब एक परफेक्ट Communication में ना तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं। कौन कौन से? ट्रांसमिटिंग, लिसनिंग और फीडबैक। अगर इन तीनों में से एक भी चीज़ मिस हुई ना तो आप उसको एक परफेक्ट Communication नहीं कह सकते। मैं समझाता हूँ। ट्रांसमिटिंग में क्या होता है, एक सेंडर क्या करता है, ट्रांसमिट करता है मैसेज थ्रू वन मीडियम और अनदर। मीडियम का मतलब क्या होता है, वो रास्ता जिसके थ्रू आप मैसेज भेज रहे हो। मान लो आपने कोई वॉइस मैसेज भेजा मेरे को फ़ोन पे, तो फ़ोन क्या है, फ़ोन एक तरह का, अ, मीडियम हुआ। ठीक है, तो ट्रांसमिटिंग का मतलब क्या होता है, एक सेंडर क्या करता है, ट्रांसमिट करता है मैसेज थ्रू वन मीडियम और अनदर। लिसनिंग का मतलब क्या होता है, अब आप बोलोगे सर लिसनिंग, लिसनिंग का मतलब तो सिर्फ सुनना नहीं, यहाँ पर लिसनिंग का मतलब सिर्फ सुनना नहीं है, लिसनिंग का मतलब होता है अंडरस्टैंड करना मैसेज को। मान लो मैंने आपको टाइप करके गुड मॉर्निंग भेजा, यानी ट्रांसमिटिंग कर दिया मैंने मैसेज को, आपने उस मैसेज को क्या किया, अंडरस्टैंड किया, हाँ जी इसने मेरे को गुड मॉर्निंग बोला है, सर जी ने गुड मॉर्निंग बोला है। आप क्या करोगे, फीडबैक दोगे। फीडबैक कैसे दोगे, आप भी मेरे को गुड मॉर्निंग बोलोगे। फीडबैक का मतलब होता है एक तरह का रिस्पॉन्स।
ठीक है। बेसिकली रिसीवर जो होता है ना वो फीडबैक दे के ये बताना चाहता है कि हाँ मेरे को आपकी बातें जो है समझ आ गई है, अब आप मेरे को गुड मॉर्निंग क्यों बोल रहे हो? आप मेरे को गुड मॉर्निंग इसलिए बोल रहे हो क्योंकि पहले मैंने गुड मॉर्निंग भेजा और आप ये बताना चाहते हो कि हाँ सर आपका गुड मॉर्निंग मैंने देख लिया है, मेरे को समझ आ चुका है, आप मेरे को गुड मॉर्निंग बोलना चाहते हो, इसलिए आपने मेरे को दोबारा से फिर उसके बाद आप मेरे को गुड मॉर्निंग भेजोगे ये बताने के लिए कि हाँ सर आपको भी गुड मॉर्निंग, यस और नो। तो फीडबैक भी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, अब आप मेरे को उस क्वेश्चन का आंसर बता रहा, ठीक है। अभी देखो मैं यूट्यूब पे आपको पढ़ा रहा हूँ, यानी ट्रांसमिटिंग तो कर रहा हूँ, यस और नो कर रहा हूँ ना, ट्रांसमिटिंग इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ आपको। मीडियम क्या है हमारा? मीडियम यूट्यूब है, सिंपल। लिसन, आप अंडरस्टैंड भी कर रहे हो मैसेज को, समझ भी रहे हो मेरी बातों को जो भी मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ। अब आप मेरे को फीडबैक कैसे दे सकते हो? क्योंकि अगर इस Communication को हमको एक परफेक्ट Communication बनाना है तो आपको पता है फीडबैक भी इंपॉर्टेंट है। अब आप मेरे को फीडबैक कैसे दे सकते हो? लाइक करके वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करके और नीचे कमेंट करके आप फीडबैक दे सकते हो। तो फीडबैक देना मत भूलना, क्योंकि परफेक्ट Communication बनाना है इस Communication को हमें, यस और नो। चलो जी अब आगे आ जाते हैं। नेक्स्ट है जी हमारा Communication प्रोसेस एंड एलिमेंट्स। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आपसे पूछा जाता है कि जो आपके Communication एलिमेंट्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। देखो सिंपल है, Communication एलिमेंट क्या होते हैं? बेसिकली वो चीज़ है जो एक Communication में होती है। क्या क्या चीज़ें होती है? पहला तो एक सेंडर होता ही होता है Communication में, यस और नो होता है ना एक सेंडर। उसके बाद एक मैसेज होता है, उसके बाद होता है एक चैनल, चैनल यानी जिसके थ्रू मैसेज भेजा जाता है। उसके बाद होता है एक रिसीवर, और उसके बाद होता है रिसीवर का रिस्पॉन्स, जिसको हम फीडबैक कहते हैं। आपको क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि ये बात बताओ कि फीडबैक है ना कौन भेजता है या रिस्पॉन्स कौन देता है बेसिकली मैसेज का। तो याद रखना रिसीवर भेजता है। फ्लो फ्लो में आप सेंडर मत करके आ जाना, यस और नो। फीडबैक हमेशा रिसीवर देता है, ठीक है। तो आ जाता है डेफिनेशन पे। सेंडर क्या होता है? बेसिकली वो बंदा जो Communication को शुरू करता है, the person beginning the communication. Message क्या होता है? वो इन्फॉर्मेशन जो कि सेंडर भेजना चाहता है, कन्वे करना चाहता है। चैनल क्या होता है? वो मीन जिसके थ्रू इन्फॉर्मेशन सेंड होती है। जैसे आप फोन के थ्रू किसी को मैसेज भेज रहे हो तो फोन क्या है? वो एक तरह का चैनल है। रिसीवर क्या होता है? वो पर्सन जिसके लिए मैसेज बनाया गया होता है या जिसके लिए जिसको मैसेज भेजा जाता है। फीडबैक क्या होता है? फीडबैक होता है response to the message. Sender के मैसेज के रिस्पॉन्स को ही हम फीडबैक कहते हैं। बेसिकली फीडबैक क्यों भेजा जाता है? ताकि रिसीवर ये बताना चाहता है कि हाँ ये एक्नॉलेजमेंट दे रहा है। एक्नॉलेजमेंट यानी रिसीवर ये बताना चाहता है कि हाँ मेरे को आपका मैसेज मिल चुका, मेरे को आपकी बात समझ आ चुकी है, इसलिए वो रिस्पॉन्ड करता है, ठीक है। चलो अब आते हैं नेक्स्ट वाले टॉपिक पे, जिसका नाम है जी Methods of Communication. तो आप कैसे कैसे कर सकते हो Communication, कौन कौन से तरीके हैं? पहला तो फेस टू फेस Communication. अब आप मेरे से आमने सामने बात कर रहे हो तो वो क्या है? फेस टू फेस Communication हो गया। दूसरा ईमेल, ईमेल के थ्रू। मान लो आपको, आप ऑफिस में बैठे हुए हो, ठीक है, मान लो आप जॉब वगैरह लग जाती है, आप ऑफिस में बैठे हुए हो, आपको चाहिए छुट्टी, आपने मेल टाइप किया ऑफिस में, आपने उसको दे दिया, बॉस को दे दिया, सेंड कर दिया, बॉस ने बोला ठीक है कल की छुट्टी है आपकी, तो वो क्या है? वो भी एक तरह का Methods of Communication है। उसने फीडबैक भी दे दिया कि हाँ या ना छुट्टी मिल रही है आपको, तो वो भी क्या है फीडबैक हो गया, तो इसलिए ये भी Methods of Communication में आ गया।
नेक्स्ट है नोटिस। नोटिस में मान लो आपने एक नोटिस लगाया स्कूल में कि जिन जिन लोगों को पार्टिसिपेट करना है एनुअल फंक्शन में रूम नंबर सिक्स में आ जाओ, ठीक है। तो लोगों ने क्या किया, मैसेज को देखा जिन, और उन्होंने फिर रिस्पॉन्स भी किया, है ना, फीडबैक भी दिया। कैसे, जिन जिन बंदों को पार्टिसिपेट करना था रूम नंबर सिक्स के बाहर आ गए वो, तो वो भी क्या हो गया, एक तरह का नोटिस और जो पोस्टर है वो भी एक तरह का Methods of Communication हो गया। नेक्स्ट है आपका बिजनेस मीटिंग। बिजनेस मीटिंग भी एक तरह का Methods of Communication है। क्यों? क्योंकि बिजनेस मीटिंग में भी क्या होता है, जो बॉस होता है वो कुछ बातें बताता है जूनियर्स को, जूनियर बॉस को कुछ बातें बताते हैं, तो वो भी क्या है, वो भी एक तरह का Communication है, बातचीत तो हो रही है, इन्फॉर्मेशन तो शेयर हो रही है ना जूनियर सीनियर के बीच में। नेक्स्ट है अदर मेथड्स। अब आप बोलोगे सर अदर मेथड्स इसमें क्या आएगा? देखो इन चारों को छोड़कर जो भी चीज़ें आ रही है ना वो अदर मेथड्स में आएगी। एग्जाम्पल दूँ, फोन पे अगर आप किसी को मैसेज भेजते हो तो वो इन चारों में आता है? बिल्कुल नहीं आता। तो वो क्या है, वो आपका अदर मेथड्स में आएगा। यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हो आप, मैं वीडियो बना रहा हूँ यूट्यूब पे, ये तो ये क्या इन चारों में आएगा? नहीं आएगा, वो अदर मेथड्स में आएगा। यस सर नो, क्लियर हो गया ना, कोई दिक्कत? चलो जी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है जी choosing the right method of communication. जब हम कोई भी Communication शुरू करते हैं ना, तो बेसिकली एक मेथड को चुनना, मतलब तरी, कौन सा तरीका हम अपनाना, अपना रहे हैं ना, वो कुन-, किसी की कुछ बातों पे डिपेंड करता है, टारगेट ऑडियंस पे, कॉस्ट पे, इंफॉर्मेशन के टाइप पे या अर्जेंसी पे। मैं आपको इसका एक एग्जांपल देता हूँ, एक ही बार में समझ आ जाएगा। मान लो आज कल आपका एग्जाम है, आपको सैम्पल पेपर के लिए पैसे चाहिए, ठीक है, आपके पेरेंट्स गए हुए हैं दूसरे सिटीज, सिटी में गए हुए हैं, बट आपको पैसे चाहिए और वो आपको पेटीएम के थ्रू भेज सकते हैं, बट आपने क्या किया, एक लेटर लिख दिया, कहते पापा मेरे को पैसे भेज दो, साढ़े तीन सौ रुपये चार सौ रुपये भेज दो, मेरे को आज ही चाहिए सैम्पल पेपर। आपने भेजा, पोस्ट ऑफिस गए, दो दिन बाद उनके पास पहुंच रहे हैं, क्या उसका कोई रिलेवेंस बनेगा? नहीं बनेगा ना, आपको तो आज ही चाहिए थे। तो बढ़िया तरीका ये होता कि आप पोस्ट ऑफिस की जगह, पोस्ट ऑफिस जो कि हमारा चैनल है उसकी जगह कौन सा चैनल अपनाना चाहिए था, फ़ोन, फ़ोन वाला चैनल अपनाना चाहिए, कॉल करके व्हाट्सएप करके बताना चाहिए था उनको। यस सर नो। चलो नेक्स्ट आ जाते हैं हम, दैट इज, uh, Session 2 है हमारा। रियली सॉरी, मेरे को बहुत तेज फीवर हो रहा है, तो ऐसी चीज़ें आपको सुनाई देगी। मेरे जोश में कोई कमी नहीं दिख रही होगी आपको, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं बिल्कुल रो रो के बीमारों की तरह वीडियो बनाऊं, तो मज़ा नहीं आएगा आपको। चलो आगे आ जाते हैं, Verbal Communication है। तो Verbal Communication क्या होता है? Verbal Communication जिसमें साउंड, वर्ड्स, लैंग्वेज और स्पीच इंक्लूड हो। अब है ना, बहुत सारे लोगों को मिथ है कि Verbal Communication में सिर्फ सर बोली हुई बातें आती है, ऐसा नहीं है, लिखी हुई भी आते भी, यानी वर्ड जो लिखे हुए होते हैं ना, टाइप करे हुए होते हैं, वो भी Verbal Communication में आते हैं। अभी आपको समझाऊंगा। सबसे पहले तो अब हम बात करते हैं टाइप ऑफ Verbal Communication की। तो टाइप ऑफ Verbal Communication चार टाइप के होते हैं। कौन कौन से? एक होता है जी इंटरपर्सनल Communication। इंटरपर्सनल Communication में क्या होता है, जब वन टू वन कॉन्वर्सेशन होती है ना एक पर्सन और दूसरे पर्सन के बीच में, तो उसको कहेंगे हम इंटरपर्सनल Communication। और ये फॉर्मल भी हो सकती है, इनफॉर्मल भी। मतलब आप अपने, मान लो आप अपने दोस्त के साथ बात कर रहे हो फेस टू फेस, वो क्या है, इंटरपर्सनल Communication में आएगा। बात मुंह से बोल रहे हो, बात कर रहे हो, तो वो इंटरपर्सनल Communication में आएगा। अगर आप अपने टीचर से बात कर रहे हो जो कि फॉर्मल है, फॉर्मल यानी जब किसी आप बड़े ऑफिसर वगैरह से बात करते हो या टीचर वगैरह से बात करते हो फॉर्मल होता है। इनफॉर्मल जिससे आप किसी भी तरीके से बात कर सकते हो, दोस्त हो गया आपका, तो इनफॉर्मल हो गया। ठीक है जी।
नेक्स्ट है रिटर्न Communication. जब आप कोई बात जो है वो लिखकर बताते हो, लिखकर बताते हो, चैट में बताते हो ना, रिपोर्ट या सर्कुलर वगैरह होता है, वो रिटर्न Communication में आता है। तो मान लो आपने कोई रिपोर्ट वगैरह, मान लो आपने कोई सर्कुलर है, टीचर ने कोई सर्कुलर लगा दिया नोटिस बोर्ड पे, तो वो क्या है, वो एक तरह का Communication है, रिटर्न Communication है, जो कि रिटर्न Communication किसमें आता है, Verbal Communication का पार्ट है, है ना। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ऐसा नहीं है कि सिर्फ बोली गई बात ही आती है Verbal Communication में, लिखी गई बात भी आती है, ठीक है जी, रिटर्न Communication भी आता है। नेक्स्ट है small group Communication. Small group Communication में क्या होता है, किसमें क्या होते हैं, या दो या दो से ज़्यादा बंदे होते हैं जो एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं, और इसमें क्या होता है, हर एक पार्टिसिपेंट इंटरेक्ट कर रहा होता है और मतलब बात कर रहा होता है बाकी दूसरों से, ठीक है जी। मतलब मान लो दस बीस बंदे हैं, वो एक दूसरे से बात कर रहे हैं, कोई एक दूसरे से बात कर रहा है, दूसरा उससे बात, मतलब हर बंदा एक दूसरे से बात कर रहा है, ठीक है, कोई भी चुप नहीं है, सारे एक दूसरे से बात कर रहे हैं, और ऐसा नहीं है कि एक बंदा सिर्फ एक से ही बात कर रहा है, सबसे बात कर रहा है, तो वो क्या है, स्मॉल ग्रुप Communication हो गया, ठीक है। और पब्लिक Communication क्या होता है, ये तो बड़ा सिंपल है। पब्लिक Communication क्या होता है कि जब कोई एक इंडिविजुअल लार्ज गैदरिंग को कोई चीज़ बता रहा हो, ठीक है, मान लो आप एनुअल फंक्शन पे खड़े हुए, ठीक है, और स्टेज पे आप कोई बात बोल रहे हो, तो वो क्या आएगा, इंटरपर्सनल में आएगा? नहीं। क्या वो रिटर्न में आएगा? नहीं। क्या वो स्मॉल ग्रुप Communication में आएगा? नहीं। स्मॉल ग्रुप थोड़ा ना, स्कूल के स्टेज पे खड़े हुए हो आप, मतलब हज़ार बच्चों के सामने बात बोल रहे हो आप, तो वो क्या है, वो पब्लिक Communication में आएगा। येस और नो? चलो, अब Verbal Communication के कुछ फ़ायदे भी हैं, कुछ नुकसान भी है, ठीक है। Verbal Communication के सबसे पहला फ़ायदा क्या है, सबसे ईजिएस्ट है, बोलने में क्या मेहनत लगती है, कुछ भी मेहनत लगती है, बोल दो, है ना। अभी मेरे को लग रही है क्योंकि मेरे को खांसी हो रही है, बट वैसे तो मेरे लिए बहुत आसान होता है बोलना। तो क्या जो Verbal Communication होती है ना, बहुत सिंपल होती है। और इसका दूसरा फ़ायदा क्या है, Verbal Communication एनेबल करता है keep changing the your interaction as per the other person response. तो है ना, आप अपना टोन चेंज कर सकते हो हमेशा। मान लो सामने वाला बंदा है, वो बोल रहा है कि यार, आप बोल रहे हो उससे कि यार कल चलियो हमारे साथ घूमने चलेंगे, वो कह रहा नहीं, फिर आप गुस्से से बोल रहे हो। तो Verbal Communication में ये फ़ायदा होता है, आप अपना टोन चेंज करके बोल सकते हो, ठीक है जी। चलो, ये बात आपको समझ आ गई है। ये फ़ायदा होता है Verbal Communication. एक डिसएडवांटेज होता है Verbal Communication में। क्या डिसएडवांटेज होता है कि verbal communication depend upon the written and the spoken word. Sometimes the meaning can be confusing and difficult to understand if the right word was not use, ठीक है। देखो, Verbal Communication जो होती है वो लिखकर और उस पर जो बात लिखी हुई है और जो बात बोल रहा है उस पर डिपेंड करती है। Let's assume मैं आपको है ना बोलता हूँ, और वो उस देखो Verbal Communication में कभी कभार दिक्कत भी आ जाती है, ठीक है। मान लो कि एक पर्सन है, उसकी ग्लास आधी भरी हुई है, हम है ना दोनों एक फंक्शन में जा रहे हैं, आप और मैं एक फंक्शन में गए, ठीक है, और हम दोनों ही देख रहे हैं, सबको पानी वानी पिलाना ही देख रहे हैं, तो उस बंदे की आधी ग्लास भरी हुई है। मैंने आपको आंखें करी, मैंने कहा भाई देख ग्लास उसकी, मैंने बोला देख ग्लास उसकी, तो मैं ये बताना चाहता था भाई आधी भरी हुई है पूरी भर दे। आपने सोचा कि यार आधी भरी हुई है इसकी, तो आपने छोड़ दिया कि इसकी भरी हुई है, किसी और के पास चले गए। मतलब देखो मैं कुछ और बताना चाहता, मैं बताना चाहता भाई आधी भरी हुई है पूरे भर दो उसको। आप सोच रहे कि यार इसकी तो भरी हुई है, किसी दूसरे की भरते हैं, चलो आगे चल गए, आप दूसरे की ग्लास भरने आगे चले गए। तो ये कंफ्यूजिंग हो गया ना थोड़ा सा। तो कभी कभार कंफ्यूजिंग भी हो जाता है और डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड भी हो जाता है अगर ढंग से कोई <laughs> राइट वर्ड का यूज ना किया गया हो। मेरे को पूरा बोलना चाहिए था कि भाई इसकी ग्लास पूरी भर दे, आधी भरी हुई है, है ना। बट मैंने क्या किया, बोल दिया भाई देख इसकी ग्लास, कुछ भी मतलब हो सकता है, है ना। या अगर मैं ये भी बोल देता देख भाई इसकी ग्लास आधी भरी हुई है, तो आप क्या पता ये समझ रहे हो कि यार मान लो मैं बोल रहा हूँ कि भाई पूरी भर दे, आप सोच रहे हो नहीं भाई इसकी आधी भरी हुई है, भरत सर बोल रहे हैं आधी भरी हुई है, तो आप आगे चले गए दूसरे की ग्लास भरने चले गए। यस और नो? ये एक दिक्कत रहती है Communication, Verbal Communication में। अब mastering of verbal communication, verbal communication को आप अगर बहुत बढ़िया तरीके से मतलब बढ़िया बनाना चाहते हो ना Verbal Communication को, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो थिंक बिफोर यू स्पीक, सोचना पड़ेगा। सोच कर बोलो, बिना सोचे कुछ मत बोलो। जैसे मैं वही फंक्शन वाला एग्जांपल लेते हैं, तो मेरे को पहले सोचना चाहिए था कि भाई अगर मैं इसको ये बोल रहा हूँ कि ग्लास देख, तो वो बंदा क्या सोचेगा, कुछ समझ नहीं आ रहा, कंफ्यूज हो सकता है वो, तो मेरे को पूरा बोलना चाहिए था, ठीक है। मेरे को उस टॉपिक के बारे में सोचना चाहिए था, ठीक है। और मेरे को पहले ये, ये थोड़ा इस लिखने की बात आ गई, बट अभी मैं पहले उस एग्जाम्पल को पूरा करता हूँ। तो मेरे को पहले सोच कर बोलना चाहिए था कि भाई ग्लास आधी भरी हुई है पूरा भर दे, सोच के बोलना चाहिए था, बट मैंने सोचा नहीं, तो कंफ्यूज तो होना बनता ही है। तो अगर आप चाहते हो Verbal Communication में मास्टरी करना, तो सबसे पहले तो उस टॉपिक के बारे में सोचो थोड़ा। दूसरा है कि think about the most effective way to make your listener understand the topic, और सोचो यार कि कितनी, मतलब आप अपने लिसनर को कैसे बढ़िया तरीके से सारी चीज़ें समझा सकते हो। अब देखो जैसे आप ये वीडियो देख रहे हो, टीचर ने भी कभी ना कभी तो समझाने की कोशिश करी होगी ये चैप्टर, क्या पता ऊपर से गया वो, है ना। बट अभी मैं आपको समझा रहा हूँ, शायद आपको चीज़ें समझ भी आ रही होगी। अगर आ रही है तो फीस भरना मत भूलना, हमारे चैनल की फीस है एक लाइक और सब्सक्राइब का बटन, ठीक है। और ऐसे आप रिस्पॉन्स भी कर सकते हो, पूछा था ना मैंने ऊपर रिस्पॉन्स कैसे कर सकते हो, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके, ठीक है। तो देखो, तो बेसिकली मैं ना वीडियो बनाने से पहले बहुत सोचता हूँ कि यार मैं जब बच्चों को टॉपिक समझा रहा हूँ तो कैसे उनको बढ़िया तरीके से समझ आए, ठीक है। तो मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, ताकि अपनी Verbal Communication को कि मैं बढ़िया बना सकूँ, यस और नो, ठीक है। और मैं राइट और note down whatever you plan, मतलब प्लान टू से। अब मैं कभी कभार क्या करता हूँ कि जैसे मान लो मेरे को कोई वीडियो बनानी है और मेरे को ना बातें बतानी है आपको, तो मैं क्या करता हूँ लिख लेता हूँ एक पेज पे, ताकि मैं कोई बात मिस ना करूँ। तो इससे क्या कर सकते हो, Verbal Communication को बढ़िया बना सकते हो, यस और नो। कैसे? पहले से टॉपिक के बारे में सोच के, ये सोच कर, पहले से ही ये सोच कर कि यार लिसनर को कैसे बढ़िया तरीके से समझाए, और साथ में जो भी सोचा है ना उसको लिख कर अब बढ़िया तरीके से जो लिसनर है उसको अपनी बातें कन्वे कर सकते हो।
नेक्स्ट है कंसाइज और क्लियर तरीके से अपनी बातें रखकर। कैसे? Speak clear, loud and a moderate speed, ठीक है। मैं जल्दी जल्दी बोल दूँ, मैं आपको ऐसी मान लो यही वीडियो <laughs> अगर मैं एट एक्स की स्पीड में अपलोड कर दूँ, क्या कुछ समझ आएगा? नहीं। क्या Verbal Communication अच्छा होगा? नहीं। तो स्पीक क्लियरली, मेरी बात आपको अच्छे से सुनाई दे रही हो, आई होप लाउड सुनाई दे रही हो और मैं नॉर्मल स्पीड में बोल रहा हूँ, तो यानी आपको भी ऐसे ही करना है अगर आपको Verbal Communication में मास्टरी करनी है। दूसरा, be sure the information you want to share it's, uh, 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 is to the point, मतलब टू दी पॉइंट हो, घुमा फिरा के कोई बात नहीं करनी चाहिए। बस ये वाली थोड़ी सी मेरे से मिस्टेक हो जाती है, कभी कभार मैं भावनाओं में बह जाता हूँ और कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें बता देता हूँ, बट मैं ट्राई करूँगा कि टॉपिक पे रहूँ। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप टॉपिक पे रहो। नेक्स्ट है do not repeat the same sentence, कोई भी सेंटेंस को दोबारा री-, रिपीट मत करो। ये भी बहुत गंदी आदत है यार, मतलब मेरे को मास्टरी सीखनी पड़ेगी Verbal Communication में। <laughs> तो ये पॉइंट मेरा मिस हो रहा है, ये दोनों पॉइंट मिस हो रहे हैं। चलो आगे क्या है, तीसरा है confidence in body language. Confidence होना चाहिए। आप देख सकते हो कुछ भी है, मेरी वॉइस में आपको कॉन्फिडेंस दिख रहा होगा, और अगर मैं वीडियो में दिखाता तो आपको आई कॉन्टैक्ट वगैरह, अगर आप सामने किसी से बात करो ना तो कॉन्फिडेंट रहो, आई कॉन्टैक्ट बना के रखो, सीधा रहो, अटेंटिव रहो और उनसे प्यार से बात करो। ऐसे करके आप Verbal Communication को बहुत अच्छा बना सकते हो, ठीक है जी। चलो अब आते हैं नेक्स्ट पे, हमारी तीसरी यूनिट है जिसका नाम है जी Non-Verbal Communication। अब Non-Verbal Communication में क्या होता है? Non-Verbal Communication में होता है जिसमें आप वर्ड का यूज नहीं करते, ना ही बोलकर ना ही लिखकर, क्योंकि लिखकर और बोलकर वर्ड तो Verbal Communication में आता था। यस और नो, है ना, मैंने बताया भी था आपको। जब आप कोई बात बिना लिखे और बिना बोले बताते हो तो उसको कहते हैं हम जी Non-Verbal Communication। और इसका बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल दूंगा। रोड पे आप जा रहे हो, ठीक है, एक अंकल जी मिल गए जिनको आप जानते हो, आपने उनको कुछ बोला नहीं, आपने उनको लिख के नहीं किया, आपने बस अपना सर झुका लिया और आंखें ऐसे कर ली, है ना, आंखें पलके झपका लिया, ऐसा होता है ना, सर झुका लिया, तो उनको पता चल गया कि आप उनको नमस्ते कर रहे हो, और वो भी फिर सर झुका देते हैं, वो कहते हैं हाँ बेटा नमस्ते। तो ना आपने कुछ बोला, ठीक है ना, आपने तो कुछ बोला नहीं, यस और नो, ना आपने कुछ लिख कर दिया, बट उनको समझ आ गया, तो वो क्या है, Non-Verbal Communication, ठीक है। एक और समझाता हूँ, मान लो आप कभी मेरे सामने आए और मैं आपको कोई चीज़ समझा रहा हूँ और आप अपनी गर्दन हिला रहे हो, वो भी एक तरह का Non-Verbal Communication है। गर्दन हिला रहे हो उसका मतलब समझ आ रहा है, सीधा हिला रहे हो, ऊपर नीचे करके हिला रहे हो तो हाँ समझ आ रहा है, अगर दाएं बाएं हिला रहे हो तो नहीं समझ आ रहा। तो ये भी क्या है, Non-Verbal Communication, ना लिख कर बताया ना बोलकर, सिर्फ और सिर्फ एक्सचेंज करिए इन्फॉर्मेशन विदाउट यूजिंग, मतलब एक्सप्रेशन से, without using an spoken word और दी रिटर्न वर्ड, ठीक है। और इंपॉर्टेंस क्या है, Verbal Communication बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे डे टू डे Communication के लिए, क्योंकि 55% जो Communication होती है ना वो फेस से, आर्म से और बॉडी मूवमेंट से ही होती है, है ना, ठीक है, वो समझ गए ना आप। और 38% जो Communication होती है ना वो वॉइस से, टोन से, पॉज से होती है, ठीक है। टोन से कैसे कि, अ, जैसे कि मैं समझाता हूँ Communication कैसे होती है, जैसे कि आप है ना थोड़ा चिल्ला के कोई बात बोल रहे हो, आपको पता नहीं आप क्या बोल रहे हो, बट आप चिल्ला जाते हो कभी, मान लो आप चिल्ला गए, उस, उस वर्ड का कोई मतलब नहीं हुआ, बट इससे पता चल गया सामने वाले को कि भाई इसको गुस्सा आ रहा है, यस और नो। तो ये भी एक Non-Verbal Communication है। जैसे कि, अ, मैं समझाता हूँ आपको, जैसे कि मान लो आप आ, कुछ मान लो आप स्विच में उंगली डाल रहे हो, आपके फादर ने चिल्ला ओए, मतलब ऐसे चिल्ला के बोला आपको, तो क्या उस ओए का कोई मतलब हुआ? नहीं ना, बट इससे आपको पता चल गया कि जी पापा जी को गुस्सा आ रहा है, अब तो कुटाई होगी, यस और नो। चलो सेकंड है seven percent of the communication is done using the word. सिर्फ सेवन परसेंट Communication होती है जिसमें वर्ड का यूज़ किया जाता है, बाकी थर्टी एट परसेंट जो Communication होती है वो वॉइस, टोन और पॉज से होती है। Fifty five percent communication body language, face और आर्म से होती है, ठीक है जी। अब आते हैं टाइप ऑफ Verbal Communication. एक बार मैं इसमें बुक में दिखा देता हूँ क्योंकि इस बुक में थोड़ा सा Session 3 अच्छे से पिक्चर वगैरह देखोगे ना तो आप अच्छे से समझ पाओगे, ठीक है जी। अब आ जाते हैं थोड़ा सा इसमें देखो, जैसे एग्जाम्पल भी दे रखा है, ऐसे उंगली पॉइंट आउट कर रहे हो तो यानी सामने वाला गुस्सा कर रहा है आपको, है ना, खुश हो नाराज़ हो, तो ये एक तरह का एक्सप्रेशन है, ठीक है जी। आगे आ जाते हैं थोड़ा सा और नीचे आ जाते हैं, आ, चलो जी, तो यही देखो ये सारी बातें लिखी है। Type of non verbal communication में क्या होता है, फेस एक्सप्रेशन, खुश हो नाराज़ हो, है ना, शौक हो, तो ये भी क्या है, फेशियल एक्सप्रेशन। पोस्चर, पोस्चर क्या मतलब, आप सर पकड़ के नीचे बैठ के सामने वालों को पता चल गया बंदा परेशान है, यस और नो। दूसरा है जी हमारा गेस्चर, ठीक है। मान लो आपने, आप टीचर ने आपसे कोई क्वेश्चन पूछा क्लास से और आपने हाथ खड़ा कर लिया, टीचर ने बोला ही नहीं हाथ खड़ा करने या ना करने के, करने के लिए, पर आपने हाथ खड़ा कर दिया ये बताने के लिए कि जी मेरे को आता है, मेरे को बोलने दो प्लीज़, यस और नो। चलो नेक्स्ट है आपका टच वगैरह। टच से भी आपको पता चलता है, हेलो वगैरह बोलना, है ना, तो आप हाथ वगैरह मिलाते हो। आप मान लो किसी से, मतलब कोई रास्ते में मिल गया आपको, आपने सिर्फ हाथ मिलाया, उससे कोई बात नहीं करी, इससे भी एक तरह से पता चलता है कि यार हेलो बोल रहा है इनडायरेक्टली, है ना, बंदा फैमिलियर है थोड़ा मेरा, ठीक है जी। चलो नेक्स्ट है जी स्पेस। अब स्पेस समझने में थोड़ी दिक्कत आएगी आपको। स्पेस क्या होता है? स्पेस कुछ नहीं होता, ये एक तरह का, ये भी एक तरह का Communication होता है। देखो आप, अगर आप कोई पर्सन आपसे बहुत क्लोज है, आपके पेरेंट्स है, आपके पापा, तो डिस्टेंस थोड़ा सा कम होगा, है ना, आप अपने पेरेंट्स के बिल्कुल पास जाके खड़े होगे। अगर कोई ऐसा नोन पर्सन है तो आप बिल्कुल उसके पास जाके खड़े नहीं होगे, उसके हाथों में हाथ ऐसे मिला के खड़े नहीं होगे, है ना। आप अपने पेरेंट्स का हाथ पकड़ सकते हो, आप किसी अनजान बंदे का हाथ नहीं पकड़ोगे, ठीक है। तो ये भी एक तरह का ये दिखाने के लिए Communication के सामने वाला, मान, मान लो किसी सामने वाले ने आपका हाथ पकड़ लिया, आपने हाथ झड़क लिया और दूर हो गए उससे, तो ये बताने का तरीका है कि भाई मैं नहीं जानता, दूर रहो मेरे से। तो स्पेस भी एक तरह का क्या है, वो भी एक तरह का आपका Non-verbal Communication में आएगा। आई कॉन्टैक्ट, ठीक है, आई कॉन्टैक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है वर्बल Non-verbal Communication में। जैसे मान लो आप आई, जैसे आप है ना आंखों से बातें करते हो, जैसे सुना ही होगा आप आंखों से बातें करना, तो आप बिल्कुल आंखों में आंखें देख के बात करते हो ना, इससे सामने वाले को लगता है हाँ भाई कॉन्फिडेंट है, मेरी बात सुन रहा है, अटेंटिव है। आप आंखें चुराते हो तो आपको सामने वाले को लगता है झूठ बोल रहा है, मेरी बातों में इसको इंटरेस्ट नहीं है ये, ठीक है। नेक्स्ट होती है जो पैरा लैंग्वेज। पैरा लैंग्वेज क्या होती है? टोन होती है, टोन, ठीक है। जैसे मैं समझाता हूँ टोन का क्या मतलब होता है। जैसे कि मान लो आप, आपकी मदर आपके फादर को आपके बारे में कुछ बता रही है और आपके फादर जी का रिएक्शन क्या है, वो हम्म, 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 मतलब सुन रहे हैं, और जब आ, मतलब उनको गुस्सा है, हम्म, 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 <laughs> समझ रहे हो?
<laughs> समझ गए ना आप? दैट इज पैरा लैंग्वेज। ये एक टोन होती है, वॉइस होती है, स्पीड का यूज़ करके, वॉल्यूम का यूज़ करके। अच्छा है ना, तो देखो एक होता है अच्छा, एक होता है अच्छा, समझ गए ना, गुस्से वाला अच्छा होता है, मतलब समझ गए आप, आगे आ जाते हैं। तो ये सारे के सारे हमारे type of non verbal communication है, नाम याद रखना है, इनके आ सकता है ये, ठीक है जी। चलो टच का और स्पेस का ज़रूर क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये बताओ टच और जो हमारे स्पेस है वो कौन से टाइप का Communication है, वो Non-Verbal Communication में आता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा Communication, विजुअल Communication, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। विजुअल Communication में क्या होता है, जिसमें आप ना वर्ड का यूज़ करते हो, ठीक है, और ना बोल के यूज़ करते हो, मतलब वर्ड को ना बोलते हो ना वर्ड को लिखते हो, ठीक है, और ना ही कोई बॉडी लैंग्वेज यूज़ करते हो। जिसमें ये वर्बल विजुअल Communication में क्या होता है, आप मैसेज को बताते हो इमेज से और पिक्चर से। अब देखो ये वाले इसमें क्या कुछ लिखा हुआ है, पी काटा हुआ है वैसे, चलो इस वाले में आ जाते हैं, इसमें तो चलो आप बोल दोगे सर पी लिखा हुआ है, सर पार्किंग है, इसमें आ जाओ। क्या इसमें कुछ लिखा हुआ है? नहीं, नहीं लिखा हुआ ना। इसमें क्या कोई बोल के बता रहा है? नहीं, इसमें साफ पता चल, बट इससे आपको पता चल गया कि यहाँ, यहाँ पर फ़ोन लाना अलाउड नहीं है। ये क्या है, विजुअल Communication में आता है। कभी कभार पिक्चर देख के पूछ सकता है कि क्या है विजुअल Communication है क्या है, तो याद रखना, ठीक है जी। अब आते आ जाते हैं जी हमारे Session नंबर 4 पे, ठीक है जी। Session नंबर 4 क्या हमारा, Communication Cycle and the Importance of Feedback. तो Communication Cycle और इंपॉर्टेंस ऑफ Feedback, सबसे पहले तो आपको पता ही है कि इफेक्टिव Communication के लिए, बात मैं आपको पहले भी बता चुका था, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है रिसीवर का रिस्पॉन्स। जब तक रिसीवर रिस्पॉन्स नहीं करेगा ना, तब तक वो Communication इफेक्टिव नहीं हो पाएगी। अगर आप किसी भी Communication को बढ़िया बनाना चाहते हो तो रिसीवर का रिस्पॉन्स करना ज़रूरी है। अगर मैं आपको कोई चीज़ बोले जा रहा हूँ, बोले जा रहा हूँ और आप सुन रहे हो, रिस्पॉन्स नहीं कर रहे, तो वो Communication इफेक्टिव नहीं रहेगा। यस और नो? चलो, it is important that the sender receive an acknowledgement from the receiver about getting the message across. मतलब ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सेंडर को पता चले यार रिसीवर क्या सोचता है क्या नहीं सोचता, और वो रिप्लाई करके बताए रिसीवर, ठीक है। तो while the sender send the information, the receiver provide feedback on the receive message. तो अगर सेंडर कोई मैसेज भेजता है तो रिसीवर उसका फीडबैक देता है। अगर आपको फीडबैक की एग्जाम में डेफिनेशन आती है तो observation of the receivers response, इसी को ही हम कहते हैं, अ, फीडबैक, ठीक है। चलो अब एक गुड फीडबैक की क्या-क्या क्वालिटी होती है, वो एक स्पेसिफिक होना चाहिए, ठीक है। मान लो आपने, अ, मेरे से पूछा कि सर ये वाला क्वेश्चन है, मैंने आंसर सही लिखा है, मैं बोल रहा हूँ यार तुम है ना बहुत ख़राब बच्चे हो। <laughs> मतलब आप मेरे से पूछ रहे हो कि क्वेश्चन बताओ ना सर, तो स्पेसिफिक होना चाहिए, हेल्पफुल होना चाहिए। हेल्पफुल होना चाहिए मतलब आपने मेरे से पूछा ये सही लिखा हुआ है, अ, आपने मेरे से पूछा कि सर ये वाला आंसर मैंने सही लिखा, मैं आपको डांटे जा रहा हूँ, तो हेल्पफुल नहीं है ना फीडबैक, फ़ायदा नहीं है। तो हेल्पफुल होना चाहिए फीडबैक। दूसरा काइंड होना चाहिए, प्यार से, ठीक है, क्योंकि प्यार की बात दिल पे लगती है, ठीक है।
चलो तो ये समझ आ गया ना आपको। और यही है पॉजिटिव और नेगेटिव फीडबैक और नो फीडबैक का क्या मतलब होता है। देखो पॉजिटिव फीडबैक क्या होता है, पॉजिटिव फीडबैक में बेसिकली इसमें होता है आई नोट, ये एक एग्जांपल दे रखे हैं, जैसे गुड जॉब का जब आप यूज़ करते हो, अप्रिशिएट कर वर्ड का यूज़ करते हो, दैट इज़ गुड फीडबैक। और नेगेटिव फीडबैक क्या मतलब होता है, नेगेटिव फीडबैक का एग्जांपल दे रखा है कि you keep forgetting the smile at the hotel guest when you talk about them, talk to them. मतलब ये जो ऑफिसर, मतलब, अ, कोई होटल का कोई आप कह सकते हो मैनेजर होगा, वो अपने स्टाफ से बोल रहा है भाई तुम हँसते क्यों नहीं हो, जब भी कोई सामने आए तो हंसा करो, तो एक नेगेटिव फीडबैक है, ठीक है। You keep forgetting to smile at the hotel guest when you are talking to them, है ना, तो एक तरह का नेगेटिव फीडबैक है। ओके, नेक्स्ट है नो फीडबैक। नो फीडबैक भी एक तरह का नेगेटिव फीडबैक ही होता है, ठीक है जी। अगर कोई बंदा फीडबैक नहीं देता ना, वो भी नेगेटिव ही होता है, है ना, समझ रहे हो ना। जैसे मान लो आपसे कोई बात बोल रहा है, आपको वो बंदा ही पसंद नहीं है, आप बस उसकी बात सुन रहे हो, कोई कुछ बोल ही नहीं रहे, वो भी वो सामने वाला बंदा इस चीज़ को नेगेटिव लेगा। कभी कभार आपने देखा होगा कि सामने वाला बंदा ना एकदम से चिढ़ जाता है जब उसको उसकी बात का हम रिस्पॉन्स नहीं करते तो, ठीक है। तो इसका मतलब नो फीडबैक भी एक तरह का नेगेटिव, अ, फीडबैक ही होता है। अब आते हैं अ गुड फीडबैक में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, वही जो ऊपर बातें लिखी हुई है वो तो होनी चाहिए। क्या-क्या, पहले तो हमें देखना चाहिए हेल्पफुल होना चाहिए, है ना, और काइंड होना चाहिए, और ती-, फर्स्ट चीज़ हमने क्या देखनी चाहिए, स्पेसिफिक होनी चाहिए। तो यही पहला पॉइंट है, स्पेसिफिक होना चाहिए। जनरल कमेंट अवॉइड करने चाहिए, स्पेसिफिक होना चाहिए। सर क्वेश्चन मेरा सही लिखा हुआ है नहीं लिखा हुआ, मैं बता रहा हूँ भाई तुम्हारे बाल खराब लग रहे हैं, अरे भाई टॉपिक पे आओ ना यार, आंसर के बारे में बात करो। स्पेसिफिक होनी चाहिए, दैट इज़ टाइमली होना चाहिए। टाइमली क्या होना चाहिए कि जैसे कि मान लो लेट्स से ये बड़ा बढ़िया है, मान लो आपने मेरे से कोई क्वेश्चन पूछा, आज क्वेश्चन पूछा, ये मेरे साथ हुआ भी है और मेरे को बहुत बुरा लगा, मैं समझाता हूँ कैसे। एक है ना बच्चे ने मेरे को है ना टेलीग्राम पे एक पीडीएफ भेजी थी, कहती सर मैं इसको लर्न करके चला जाऊँ, और मैं सच बता रहा हूँ मेरे को बहुत बुरा लगा। क्यों, मैं समझाता हूँ। मैंने उस मैसेज का रिप्लाई किया, हाँ हाँ बिल्कुल ये लर्न करके चला जाओ, उसके बाद आपको कोई करने काम करने की ज़रूरत नहीं है। और उसने बोला सर आप बहुत ख़राब हो। मैंने कहा यार मैंने तो अब आंसर किया, अब ख़राब क्यों बोल रहे हो। बाद में पता चला कि मैंने उस बच्चे को एक साल बाद मैसेज किया, वो नाइन्थ में था, वो टेंथ में है। ओहो हो, तो इसका मतलब मेरा फीडबैक कोई फ़ायदा नहीं है, तो टाइम के बाद फीडबैक देने का कोई फ़ायदा नहीं है ना। अब मतलब मेरे को खुद शर्म आई यार, पहले मैसेज देख लिया होता। बट अगर कभी आपके साथ ऐसा हो तो आई एम रियली सॉरी यार बच्चे, क्योंकि आपको पता है बहुत सारे बच्चे होते हैं, मैं हर मैसेज का रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ, है ना। और उन्होंने बेसिकली टेलीग्राम पे पूछा था, तो है ना, जिन भी वो जो भी बच्चे थे उनको आई एम रियली सॉरी, वो टेंथ में होंगे अभी और शायद ये वीडियो भी देख रहे होंगे, तो बच्चे रियली सॉरी। लड़की थी शायद, वो प्राची नाम था बच्चे का, सॉरी बच्चे, बट मैं अगली बार से ट्राई करूँगा कि टेंथ का बिल्कुल इसी में ही जवाब दूँ आपको। पिन कर लिया मैंने आपका जो मैसेज है, अब से आपके जो भी मैसेज होंगे सबसे पहले आप ही का रिप्लाई आएगा। नेक्स्ट है कि offering continue support. Continue support इसका मतलब है कि जैसे मान लो आपने किसी को फीडबैक दिया, जैसे आ, किसी ने आपको फीडबैक दिया कि भाई तू है ना ढंग से पढ़, ऐसे ऐसे पढ़, आपने ऐसे ऐसे पढ़ा और उससे उसके बाद आप उसके पास गए, उसने कहा भाई अब मेरे से मत पूछ, तो ये कोई नहीं है। हमेशा फीडबैक है ना कॉन्टीन्यूस होना चाहिए, ठीक है ना। Feedback sharing should be continuous process, हमेशा देते रहो फीडबैक, ठीक है, कि हाँ भाई आज तू अच्छा कर रहा है, आज तू बुरा कर रहा है, ये कर रहा है, वो फीडबैक एक कॉन्टीन्यूस प्रोसेस होती है, एक पॉइंट नहीं होता। आपने किसी को बोल दिया भाई ये खराब है, ये फीडबैक नहीं है। आपने बोला कि ये खराब है, इसको सही करो, फिर दोबारा आया फिर इसको सही करो, तो फीडबैक और कॉन्टीन्यूस प्रोसेस होती है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं कि why feedback is important. Feedback important क्यों होता है? It validate effective listening. सबसे पहले तो फीडबैक इसलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इससे पता चलता है कि सामने वाला बंदा आपकी बातों को बहुत अच्छे सुन रहा है। It validate the effective listening, इससे पता चलता है कि हाँ वो अटेंशन दे रहा है। The person provide the feedback know that they have been understood and their feedback provide some value, ठीक है। बेसिकली सेंडर को ये पता चल जाता है कि हाँ भाई रिसीवर को बात समझ आ चुकी है और बहुत क्लियरली समझ आ चुकी है, अगर सेंडर को फीडबैक मिल जाता है तो। फिर इससे क्या होता है, फीडबैक इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, इससे मोटिवेशन भी आती है। मान लो मैं जैसे मैं हमेशा बच्चों से पूछता हूँ कि बच्चे जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो कमेंट ज़रूर करना, लाइक ज़रूर करना, और कुछ अच्छे कमेंट जो होते हैं ना वो मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करना, क्योंकि इससे मेरे को मोटिवेशन मिलती है। वीडियो का कोई फ़ायदा नहीं होगा, आप डिसलाइक करो लाइक करो, इससे कोई फ़ायदा नहीं होता, बट एक दिल में तसल्ली मिलती है, एक मोटिवेशन आती है यार कि बच्चों ने लाइक किया है, उनको अच्छा लगा है, अप्रिशिएट करा है, जबकि वो मेरे को जानते भी नहीं है शायद, है ना, हम कभी मिले भी नहीं है, बट इससे मोटिवेशन बहुत तगड़ी आती है। तो मैं सिर्फ अपनी बात नहीं कर रहा, यूट्यूब पे कोई भी बंदा आपको पढ़ा है उसकी बात समझ आए ना, तो एक प्यार भरे तो शब्द ज़रूर लिखना मत भूलना, क्योंकि इससे मोटिवेशन मिलती है। नेक्स्ट है it is always there. Basically every time you speak a person we communicate, feedback is so impossible not to give. एक फीडबैक में एक खासियत होती है कि फीडबैक हमेशा होता है, एक तरह से रिस्पॉन्स भी एक तरह का फीडबैक ही होता है, बुरा अच्छा, बट फीडबैक हमेशा होता है। It boost listening. Feedback है ना लिसनिंग, लिसनिंग को अच्छा कर देता है। जैसे मान लो सामने आपको कोई बात बता रहा है, ठीक है, आप उसको बता रहे हो कि भाई ये वाले नहीं, इस वाले टॉपिक के बात, इस बारे टॉपिक के बारे में बात करो, तो ये एक तरह से लर्निंग आपकी डेवलप कर रहा है, क्योंकि आपने क्या कहा कि यार ये वाला टॉपिक मेरे को आता है, इस वाले, जैसे मान लो आप और मैं बात कर रहे हैं, मैं आपको कोई टॉपिक समझा रहा हूँ, आप बोल रहे हो, आप मेरे को फीडबैक दे रहे हो सर ये वाला नहीं ये वाला टॉपिक समझाओ, तो आप इससे क्या हुई, आपकी लर्निंग बढ़ी। क्यों? क्योंकि अब मैं दूसरा वाला टॉपिक आपको समझाऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि इट इंप्रूव्स परफॉर्मेंस। अब मैं बार बार आपको फीडबैक मतलब देता रहूँगा कि आप ऐसे पढ़ो ऐसे पढ़ो, तो ऑब्वियसली बात आपकी परफॉर्मेंस इंक्रीज होगी, तो इसलिए जो हमारा फीडबैक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो यार वीडियो कुछ ज़्यादा लंबी बन चुकी है, ठीक है, बाकी ये छोटे से टॉपिक रह गए हैं, मैं अगली वीडियो में बना दूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ऐसे लंबी वीडियो बन जाएगी, ठीक है। बाकी सिर्फ तीन ही सेशन रह गए हैं, छोटे छोटे सेशन है, ठीक है।
तो फीडबैक देना मत भूलना, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो आप। बाकी मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much. Notes है ना हमारी website पे मिल जाएंगे W W W dot main point study dot in, नहीं तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे। और टेलीग्राम चैनल का जो नाम है वो मैं बता देता हूँ, टेलीग्राम चैनल नीचे आ जाते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो हमारा टेलीग्राम चैनल है Main Point study tenth करके हमारा टेलीग्राम चैनल है। इस पर वैसे दिख रहा होगा चार हज़ार तीन सौ, बट एक्चुअल में इसमें दस हज़ार से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो ऐड हैं। और साथ ही में जो हमारे अलग अलग चैनल है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है Main Point tech, क्योंकि Main Point tech पे मैं ये बताता हूँ स्टूडेंट अर्न कैसे कर सकता है, पैसे कैसे कमा सकता है, ठीक है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, खुल रहा है तो ये जी हमारा चैनल जो है वो Main Point study का खुल गया, सब्सक्राइब करना मत भूलना। और बाकी जो Main Point tech का हमारा चैनल है <coughs> ये वाला, इस पर मैं भी बताता हूँ स्टूडेंट अर्न कैसे कर सकता है, पैसे कैसे कमा सकता है। तो यहाँ पर आपको देखो एनिमेशन वीडियो मिल जाएगी, है ना। एनिमेशन फ़ोन से आप एनिमेशन वीडियो कैसे बना सकते हो, लैपटॉप से कैसे एनिमेशन वीडियो बना सकते हो, दूसरे की वीडियो यूट्यूब पे कॉपी करके अर्न कैसे कर सकते हो, ठीक है, वेबसाइट कैसे बना सकते हो, वेबसाइट से कितनी अर्निंग होती है, सारी की सारी चीज़ें मैंने बता रखी है। तो इस चैनल को देखना मत भूलना, ठीक है जी। और इस चैनल पे आपको फीडबैक है ना, कमेंट में नहीं देना, फीडबैक वीडियो बना कर देना है। कैसे? आप एनिमेशन वीडियो अगर बनाना सीख गए तो वीडियो बनाओ एनिमेशन और फिर मेरे को लिंक भेजो कि सर हाँ देखो मैंने वीडियो एनिमेशन वीडियो बनाई है, बहुत खुशी मिलेगी। और बहुत सारे बच्चों ने इससे हंड्रेड डॉलर अर्न भी किया है, तो उनको बहुत बहुत बधाई, ठीक है। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, जय Bharat, Vande Mataram. Thanks for your support, bye bye.